इस महा कुम्ब को रूपांतरित या पुनरजुवित करना होगा एक ज्ञान के आधार के रूप में एक ऐसे स्थान के रूप में जिसे बड़ी संख्या में लोग, प्रेरणा, उप्चार और रूपांतरण के स्त्रोत के रूप में खोजें हजारों सालों से ये ऐसा ही रहा है, शायद पिछले पांच, छे या दस दश्कों से उसने कुछ हद तक अपनी एहमियत और महत्वखो दिया है सिर्फ इसलिए क्योंकि देश हमारे अपने हाथों में नहीं था तो इसे पुनर जीवित करने का क्या आर्थ है, बारा साल में एक बार स्नान करने का क्या महत्व है बात ये नहीं है, ये योग के एक मूल आयाम से निकला है, जिसे भूत शुद्धी कहा जाता है, जिसका आर्थ है, हमारे शरीर में पंच तत्वों का शुद्धी करण इस ब्रह्मांड में सब कुछ, ये शरीर, पृत्वी, सौर मंडल, ब्रह्मांड और स्रिष्टी, सब कुछ बस पंच तत्वों का खेल है पूरा ब्रह्मांड बस पंच तत्वों की एक शरारत है, वे पांच मिलियन नहीं है, सिर्फ पांच है इस से सुरिष्टी के पीछे की बुद्धिमानी का पता चलता है जीवन ने जो घर्बों रूप अपनाए हैं, वे सब सिर्फ इन पांच तत्वों से बने हैं इसलिए योगिक प्रनाली योग का मूल रूप भूत्शुद्धी है जिसमें ये माना जाता है कि अगर आप इन पांच तत्वों पर थोड़ी महारत पा लेते हैं तो इससे आप सेहत, खुशाली, संपन्नता, ब्रह्म्हान तक पहुँच इन सभी आयामों पर भी महारत पा लेंगे अगर आप सिर्फ इन मूल तत्वों पर महारत पा लें जो आपको वो बनाते हैं, जो अभी आप हैं और हर चीज़ को वो बनाते हैं, जो वो है तो अगर विज्ञान की बात करें कि कुम्ब क्यों मनाया जाता है कुछ खास अक्षांस और नदियों का संगम क्यों महत्पूर्ण है इसके पीछे एक गहरा विज्ञान है मैं अभी उस प्रक्रिया में नहीं जाना चाता मगर मूल रूप से इसका मतलब है कि आपके अंदर मौजूद पानी को आपके बाहर मौजूद पानी के तालमेल में होना होगा जो पानी यहां है ये आपके भीतर कैसा बरताव करता है ये काफी हद तक आपके स्वास्त और खुशाली की प्रकृती तह करता है वो कैसा बरताव करेगा वो वैसा ही बरताव करेगा जैसा व्यवहार आप उसके साथ करेंगे मेरा मतलब है कि आज आधुनिक विज्ञान तमाम प्रयोगों के जरिए इस नतीजे पर पहुँचा है कि पानी में जबरदस्त याददाश्थ होती है फिर पानी को तरल कंप्यूटर कहते हैं क्योंकि उसमें असाधारन याददाश्थ और बुद्ध ही मौझूद है ये चीज हमें समझने की जरूरत है पानी एक वस्तू नहीं है ये जीवन को बनाने वाली सामगरी है जिस पानी को आप पीते हैं वो कहीं भी नहीं चला जाता वो एक इनसान का रूप लेता है अच्छा बरताव करने पर अच्छे बरताव के रुझान की और बुरा बरताव करने पर बुरे बरताव के रुझान की आदश्थ और बुद्धी उसमें होती है तो इसे लेकर इस देश में एक पूरा विज्ञान संस्कृतिक रूप से स्थापित है कि पीने के पानी के साथ कैसे पेशाना चाहिए ये पहलू काफी हद तक नश्ट हो गए हैं क्योंकि हम एक बहुत अर्थ विवस्था केंद्रित संस्कृति बनते जा रहे हैं अर्थ विवस्थाएं सिर्फ जीवन चलाने के और अपने लिए जरूरी चीज़ें इखटा करने के बारे में हैं अर्थ विवस्था हमारे जीवन का मार्ग दरशन नहीं कर सकती आध्यात्मिक आयामों या आध्यात्मिक विज्ञानों की दिल्चस्पी हमेशा इसमें रही है कि आंतरिक प्रकृति को कौन से नियम संचालित करते हैं इस लक्ष को पाने के लिए कई चीजें बनाए गए बहुत से आयाम, बहुत से पहलू, बहुत से साधन और बहुत से विधियां कि वहां तक कैसे पहुँचा जाए इन सभी चीजों में भूत शुद्धी एक बहुत शक्तिशाली प्रक्रिया है कुम्भ मेला इसी भूत शुद्धी प्रक्रिया का एक हिस्सा है मेरा मकसाद और मेरी कामना है कि ये कुम्भ मेला सिर्फ एक और रस्न बन करना रह जाए जहां बहुत सारे लोग इखटा होते हैं इसे एक रूपांतरन लाने वाली प्रक्रिया बनना चाहिए मैं आपको बता रहा हूँ अगर हम भारतिय लोग अपने अंदर एक अलग स्तर का संतुलन प्रदर्शित करें तो मेरा विश्वास कीजिए अगले 25 सालों में हम सबसे महत्वपूर देश होंगे क्योंकि बाकी दुनिया के लिए ये सबसे बड़ी चुनोती होगी बाकी दुनिया जानना चाहती है कि होना कैसे है वे जानते हैं कि कुछ करना कैसे है वे ये नहीं जानते कि होना कैसे है ये ऐसी चीज है जो हम दुनिया को भेंट कर सकते हैं क्योंकि जब एक इनसान की भीतरी प्रक्रिया की बात आती है मैं ये भारतिय होने के पक्षपात के साथ नहीं कह रहा हूँ जब इंसान की भीतरी प्रक्रिया की बात आती है तो किसी भी संस्कृती ने इतनी गहराई के साथ इंसान के भीतरी आयाम पर ध्यान नहीं दिया है जितना इस संस्कृती ने दिया है जैसा कि एक बार Mark Twain ने यहां आने के बाद कहा था शायद विकुम्ब मेला भी आये थे उन्होंने कहा भगवान या इनसान द्वारा जो कुछ भी कभी भी किया जा सकता है वो यहां किया जा चुका है हमने उन पर ये चाप छोड़ी थी यही चाप हमें कल बाकी की दुनिया पर भी छोड़नी है कि भीतरी आयाम में जो कुछ भी खोजा जा सकता है जो कुछ भी हम वो खोज चुके हैं दुर्भाग्य से हमारा प्रस्तुत करने का तरीका भटक गया है और हास्यास्पद बन गया है हम गाए पूजने वालों सपेरों वगेरा के देश बन गये हैं और हम हम आईटी अपना रहे हैं वो सब ठीक है मगर सबसे महत्पूर्ण ये है कि हमें पता है कि होना कैसे है चाहे हमारे आसपास कुछ भी हो हमें अपने भीतर स्थित होने का तरीका पता है जो आने वाले सालों में धर्ती पर सबसे कीमती चीज़ होगी क्योंकि हर किसी को आधुनिक तकनीक से मिलने वाली कई सुविधाय मिलेंगी जब उनके पास वे सुविधाय नहीं होती है तो उन्हें लगता है कि उनके मिलने पर सब कुछ ठीक हो जाएगा जैसे ही वे उन्हें मिलती है वे समझ जाते हैं कि जीवन में कुछ भी व्यवस्थित नहीं है तब ही पूरी दुनिया किसी ना किसी रूप में साध़क बन जाएगी या जैसे कि मैंने पहले कहा पहली बार मानव बुद्धी अनूठे तरीके से विक्सित हो रही है हर इनसान अपने लिए सोच पा रहा है सही या गलत इससे फर्क नहीं पड़ता पर उसने सोचना शुरू कर दिया है उसने सोचना शुरू कर दिया है इसलिए खुशाली के लिए उसे स्वर्ग भेजना कारगर नहीं होगा आपको उसे वो यहीं देना होगा और उसे ये बताना कि इस सोफे का नर्म कुशन आपके जीवन को खुशाल बनाएगा कारगर नहीं होगा क्योंकि सभी उस पर बैट कर जान चुके होंगे कि इससे बात नहीं बनेगे लोग वन्चित हैं इसलिए इस तरह के सिध्धानत कारगर हुए हैं क्योंकि लोग लंबे समय तक वन्चित रहे हैं अगर आप उन्हें सिर्फ ये कह दें कि आप अच्छा खा सकते हैं तो वे उन्हें स्वर की तरह लगता है स्वर की सारी व्याख्या यही है कि आप भोजन या कुछ और अच्छे से कर सकते हैं जिन चीजों से लोग वन्चित हैं वे वहाँ उपर हैं मगर ये चीजें भवश्य में कारगर नहीं होंगी लोग असली समाधान चाहेंगे जब वे असली समाधान चाहेंगे तो मेरा विश्वास कीजे दुनिया में किसी भी जगा कोई इतने गहन समाधान नहीं दे सकता जैसा भारत दे सकता है क्योंकि लगभग आट-दस हजार सालों से हमने इसी में अपना समय जीवन और उर्जा खर्च की है और ये ज्ञान बटो रहा है इस पर हम विश्वास नहीं करते ये हमारा सिध्धान नहीं है बलकि इसे हमने ध्यान से देख कर नोट किया है और साधन बनाए है ताकि उस तक पहुंच सके ये मेरी कामना और मेरा आशिरवाद है कि ये कुम्भ मेला दुनिया को इस संभावना के प्रति जागरत करने के दिशा में एक बला कदम साबित हो